देखिए, जो बच्चे 60 टू 90% Syllabus करके बैठे हुए हैं उनके लिए थोड़ा सा यहाँ पर स्ट्रैटेजिकली बहुत डिफरेंट वे में उनको चलना पड़ेगा कि अगर वो एग्ज़ाम निकालना चाहते हैं। सबसे पहली चीज़ जो उनको मेरी अब पसंद नहीं आएगी, जो मैं बोलूँगा कि जितना आपने Syllabus कर लिया, अगर वो 60% से ज़्यादा है, आपने जितना Syllabus कर दिया है वहाँ पर अब जो है आप लगा दो फुल स्टॉप। जी हाँ, फुल स्टॉप लगा दो, इसके आगे Syllabus करने की कोशिश मत करो। अब आप जो है सबसे पहले रिवीजन मोड के ऊपर आ जाओ और रोज जो है कम से कम आपको 3 से 4 घंटे रिवीजन को देने ही देने हैं। ऐसे बच्चे जिनका 60 टू 90% Syllabus जो है अभी तक हुआ है, और वो 3 से 4 घंटे रिवीजन में उनके लिए भी वही चीज़ है कि अकाउंट्स के अंदर रोज एएस वाला पार्ट हो गया, लॉ में जितना भी आपका अदर लॉ वाला पार्ट है, उसके बाद आपका टैक्स के अंदर जितना भी आपका जीएसटी वाला पार्ट आ जाता है, कॉस्टिंग की अगर मैं बात करूं तो आपका standard chapter, marginal chapter, budget chapter, ये वाला पार्ट। उसके बाद आपका बात करूं एडवांस अकाउंट्स के अंदर तो वहां पर भी आपके पास एएस वाला पार्ट, ऑडिटिंग के अंदर अगर मैं बात करूं तो स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग वाला, ईआईएस एसएम के अंदर अगर बात करूं तो एसएम, और एफएम इको के अंदर बात करूं तो इको। तो ये वाला पार्ट आपने जो है रोज 3 से 4 घंटे लगा के रिवाइज करना है। और कैसे रिवाइज करना है, सिर्फ और सिर्फ जो परफेक्ट रिवीजन बुक आपको मिली है, जो परफेक्ट रिवीजन आपके पास बुक है, और नहीं है तो आप उसे ले सकते हैं एकदम no profit no loss basis पे, सिर्फ प्रिंटिंग कॉस्ट लेकर के ये आपको किताब आपके घर तक पहुंचाई जाती है, इसको ज़रूर लें। और ये वाला पार्ट जो है आप उसमें से रोज रिवीजन करें 3 से 4 घंटे। हाँ, आपको लगता है कि मैं इस बुक की इस समय प्रमोशन करने के लिए वीडियो बना रहा हूँ, तो आप सोच लीजिए वो जब आपको बुक पहुंचेगी ना तो आपको उसकी वर्थ समझ में आती है कि ये बुक जो है सिर्फ बच्चों को पास करवाने के मकसद से डेवलप की गई है। इसके अंदर no profit no loss, even in some cases we pay the courier charges of 400 450 जब ऑर्डर्स हमारे पास केरला और तेलंगाना से आते हैं, और बुक हम देते हैं 297 रुपीज़ की। चलिए वो बात की बातें हैं। तो जिनका 60 टू 90% है, रिवीजन 3 से 4 घंटे जो है उनको रोज करनी है। उसके बाद इनको क्या करना है, इनका टारगेट होना चाहिए नेक्स्ट कि मुझको कम से कम वीक के अंदर अब 2 मॉक टेस्ट करने, कम से कम वीक के अंदर 2 मॉक टेस्ट, 2 नहीं कहूँगा, चलो 2 से 3 कर लो, 2 से 3 मॉक टेस्ट जो है करने शुरू कर देने। जो उस पेपर्स हो गए हैं, जिनका Syllabus अच्छा हो गया है, उनके 2 से 3 मॉक टेस्ट करना शुरू कर दो। इसके बाद जो टाइम बचता है ना, उसके अंदर आप लोग 60 टू 90% वाले बच्चे जो है अपना Syllabus कंप्लीशन पे ध्यान दें, और वो भी कोशिश करें कि बस मात्र 80% तक हो जाए। जिनका ऑलरेडी 80% या उससे ज़्यादा हो गया वो फुल स्टॉप लगा दें, क्योंकि देखो जितना आपने Syllabus किया है ना, वो भी अगर आपने 100% कर लिया तो आप एग्जाम निकाल लेंगे। 100% कोर्स करने से कभी भी कोई झंडे नहीं गड़ जाते, ये बता दूं। आपका मेन मकसद है कि आपको एग्ज़ाम निकालना है, और एग्ज़ाम निकालने के लिए आपको मैंने बताया क्या करना है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है कि हमें रिवीजन ज़्यादा से ज़्यादा करनी है, मॉक टेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा करने हैं।